नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का फ़नलेंड भायनुज ओफिशल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ तो दोस्तों बहुत सारे बच्चों के मन का सवाल है कि क्या 27 तारिक को हमें प्री मेडिकल प्रोसेस के लिए जाना है या नहीं जाना है आप सभी लोग अभी भी द्वीदा की स्थीती में फसे हुए हैं तो जैसा कि मैंने अपनी कल की वीडियो में बताया था कि अगर 25 तारिक मतलब की कल शाम तक अगर आपको कोई नोटिस देखने को मिलता है तो आपको ठीक है अधर्वाई जो आपका प्रोसेस है वो डिले हो जाएगा चार-पांच दिन मेरे गुप्ट सुतरों ने खबर दी है और जो न्यू डेट है वो जनवरी महिने में आपको मिल जाएगी मैंने सबसे पहले सुबट 10 वजे आपको वीडियो बना कर इसके ओपर इंफोर्मेशन दे दी थी उसके बाद भी बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने एक कहा एक अमित नाम का लड़का है उसने कहा कि भाई आपको कुछ नहीं पता आपको अपना मेंटर खुद बनने की जरूरत है मेरा भाई दिल्ली पुलिस में लग रहा है आपके गुप्ट सुतर दे जन्वरी से ही आपके स्टार्ट होंगे ठीक है सो सेम प्रोसेस ही है कि अभी आपके पास दिल्ली पुलिस की जो साइट है वहाँ पर कोई भी आपके पास नोटिस नहीं आया ठीक है बिना नोटिस के आप वहाँ पर जा नहीं सकते पहली बात दूसरी बात यह जो नोटिस आप कहा रहे हैं कि 27 तारिकों यह बिल्कुल ओरिजिनल ओथेंटिक लेटर है लेकिन ओफिशली अनाउंस नहीं हुआ है ठीक है ना भाई ओफिशली के कहा है पब्लिकली आप सबके पास यह साइट पर नहीं आया है इसलिए इसके बिहाब पर आपको 27 तारिक वहां नहीं पहुच सकते क्योंकि अगर वहां चले भी गए तो कहेंगे कि लेटर ठीक है डेट ठीक है इसके ओपर जो भी आपका रोल नंबर है वो ठीक है बट आपको अमने ओफिशली तो साइट पर यह डाला ही नहीं कि कितनी तारिक को आने कब आने क्या प्रोसेस है तो यह इंटरनली लेटर तो बिल्कुल ओके है लेकिन इसकी डेट के अंदर कुछ चेंज करके आपको यह साइट पर डाला जाएगा और जब यह साइट पर पब्लिक हो जाएगा उस समय आपको जाने ठीक है ना 27 तारिक को जिसका भी है उसको कहीं भी नहीं जाना है अराम से अपने घर बैटना है अराम से घर बैटो कमफर्डेबल हो के बिल्कुल जिस दिन नोटिस आएगा आपको पता लग जाएगा और उसके बाद रोल नंबर आपके यह की रहेंगे जो लिस्ट वाईज है बस उस आपको कहीं भी नहीं जाना है सब्टाइस को दिल्ली पुलिस के साइट पर अपना यह जो नोटिस से स्काने की वेट कीजिए और कोई अपडेट अगर गुप्ट सुत्रों से मिलती है तो आपको जल्दी ही पहुचा दी जाएगी थेंक्यू सो मज़ग